कि एक बार के लिए कम से कम इस संसद में जो ये बड़ी बड़ी पार्टियां जो बिल्कुल भ्रष्ट हो चुकी हैं, ये साफ हो जाएं और एक ऐसा नया समूह इस संसद में आए जो कि सिर्फ ईमानदार ही ना हो, लेकिन जो असली लोकतंत्र में विश्वास करता हो। क्योंकि हमको ये भी समझ में आ गया कि इस देश के लोकतांत्रिक प्रणाली में भी बहुत खामियां हैं। सिर्फ चुनाव के सुधार हमको नहीं चाहिए, चुनाव के सुधार तो चाहिए ही चाहिए। हमको इस देश में मूलभूत मूलभूत लोकतांत्रिक सुधार चाहिए। आज हमारे देश में लोकतंत्र का मतलब हो गया है कि सिर्फ पाँच साल में एक बार हम वोट देकर अपने प्रतिनिधि को चुन सकें और उसके अगले पाँच साल तक वो प्रतिनिधि घूस ले लेकर, बड़ी बड़ी कंपनियों से घूस लेकर, उनसे तरह तरह के फायदे लेकर उनके मुनाफे के लिए काम करते हैं, जनता की बिल्कुल नहीं सुनते, जनहित में काम नहीं करते। हमको वो सुधार लाने हैं। दूसरी बात, हमने देखा कि इस देश में सत्ता का बहुत केंद्रीकरण हो गया है। बहुत सारे फैसले जो गांव को सीधे इफेक्ट करते हैं वो केंद्र में लिए जा रहे हैं। इंदिरा आवास योजना हर गांव के लिए वही है, उतना पैसा, उतना परसेंट पैसा हर गांव को दिया जाता है गरीब लोगों के मकान के लिए, और वो भी चोरी किया जाता है। लेकिन हर गांव की व्यवस्था फर्क है, हर गांव की ज़रूरतें फर्क है। किसी गांव को आवास चाहिए, किसी गांव को सड़क चाहिए, किसी गांव को स्कूल चाहिए, किसी गांव को स्वास्थ्य व्यवस्था चाहिए। हर गांव खुद तय करे कि उसको क्या चाहिए, अपने पैसे का क्या करना है। यही Arvind Kejriwal की किताब Swaraj में लिखा है। आप सबको वो किताब ज़रूर पढ़नी चाहिए। अब तो खैर मराठी में भी आ गई। <clears throat> तो इस देश में लोकतांत्रिक सुधार सुधार जो होने हैं उसमें विकेंद्रीकरण और और जनता की पूरी भागीदारी, यानी कि नीति बनाने में, कानून बनाने में, अहम फैसलों में, चाहे वो जैतापुर का परमाणु ऊर्जा प्लांट हो, चाहे <clears throat> ये जो आजकल बीटी ब्रिंजल वगैरह के इस तरह के जेनेटिकली मॉडिफाइड खाने के बीज जो लाए जा रहे हैं, चाहे इसकी बात हो, हर चीज़ में जनता को ये अधिकार होना चाहिए कि वो खुद तय कर सके कि क्या नीति, क्या कानून होगा।
<clears throat> इसी तरह से हमको चुनाव के तो सुधार करने ही हैं, चुनाव जो हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी जवाबदेही लानी है, यानी right to recall, right to reject. हमको पैसे का जो खेल चलता है चुनाव में उसको ठीक करने के लिए उस पर काफ़ी प्रतिबंध लगाने हैं। पार्टियों के जो पैसे होते हैं उस पर पारदर्शिता लानी है, उस पर कानून बनाना है, ये सब होना है। और साथ में जो हमारे गवर्नेंस के इंस्टीट्यूशंस हैं, न्यायपालिका, ये कार्यपालिका यानी सिविल सर्विसेज, और तीसरा ये आ, पुलिस, इन सब के मूलभूत सुधार होने हैं, क्योंकि ये सब संस्थाएं अंग्रेज़ों ने इस देश के जनता को फ़ायदा पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि जन इस देश की जनता को अपने कब्ज़े में रखने के लिए बनाई थी, और उन संस्थाओं का अंग्रेज़ों के जाने के बाद कोई सुधार नहीं किया गया। इन सब संस्थाओं की जवाबदेही जनता के प्रति होनी चाहिए, इनमें पूरी पारदर्शिता आने की ज़रूरत है, बहुत सारे मूलभूत सुधार होने की ज़रूरत है। तो हम लोगों को ये Party, हम लोगों की Party का जो जो विजन है वो पूरा इस देश की मूलभूत व्यवस्था परिवर्तन, इस देश को एक राजनीतिक Kranti की ज़रूरत है, इस देश को व्यवस्था परिवर्तन की ज़रूरत है। और हमारी Party कोई नॉर्मल Party की तरह नहीं है जो कि हम सत्ता हासिल कर कर सत्ता पर राज करें। ये आप लोग समझ लीजिए अच्छी तरह से कि हमारी Party के जो एमपीज एमएलएज होंगे वो सत्ता का का फायदा नहीं उठाएंगे। उनके लिए सत्ता कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी जिससे उनको कोई फ़ायदा मिल सके, बट सत्ता उनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होगी कि उस सत्ता का इस्तेमाल करके जनता के हाथ में हरदम के लिए सत्ता को सौंप देना। और इसीलिए जो काम हम लोगों ने उठाया है ये कठिन ज़रूर है, इसके लिए त्याग की ज़रूरत होगी। हम मुझे पूरी उम्मीद है, पूरा विश्वास है कि आप लोग जो भी लोग इस Party से जुड़े हैं ये सोच समझकर जुड़े हैं कि इस अगर इस देश को बचाना है, इस देश में अगर व्यवस्था परिवर्तन होनी है, असल लोकतंत्र कायम होना है, तो हमको उसके लिए त्याग करना पड़ेगा। राह बहुत कठिन है, हमारा रास्ता कठिन है, हर तरह की चुनौती आएगी, चुनाव में आएगी, चुनाव के पहले भी आएगी। अगर हम लोगों को इसमें कामयाब होना है तो हमको हर चुनौती के लिए तैयार रहना पड़ेगा, हर तरह का त्याग स्वीकार करना पड़ेगा।
हर तरह की समस्याएं जो हमारे जनता के सामने समस्याएं आती हैं बड़ी बड़ी, उन समस्याओं से जूझना पड़ेगा। AamAadmi की समस्याओं को हल करने की कोशिश करनी पड़ेगी अपनी अपनी जगह, तभी इस देश में ये Kranti आ पाएगी। क्योंकि अगर इस देश में अब Kranti नहीं आई तो आप मानकर चलिए कि ये देश सीधा सीधा अराजकता और गृह युद्ध की तरफ <clears throat> बढ़ रहा है और इसमें अब बहुत देर नहीं है। दस साल दस साल या उससे कम के अंदर ही हिंदुस्तान उसी कगार पर पहुंच जाएगा जिस कगार पर आज पाकिस्तान खड़ा हुआ। दस साल से ज़्यादा का समय नहीं है। <clears throat> लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है, जिस प्रतिबद्धता के साथ, जिस विश्वास के साथ आप लोग इस Party से जुड़े हैं, इस Andolan से जुड़े हैं, इस व्यवस्था परिवर्तन की Kranti से जुड़े हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि हम लोग ज़रूर सफल होंगे और इस देश में व्यवस्था परिवर्तन होगा, इस देश में Kranti आएगी, ये देश बदलेगा। जय हिंद, जय भारत।